singh rashi वालों, शनि महाराज ने आपके जीवन के जिन तीन क्षेत्रों पर कोहराम बरसा रखा था, परेशानी बढ़ कर रखी थी और टेंशन का, चिंता का माहौल बना रखा था, अब वहाँ उन भावों पर शनि की कुदृष्टि कृपा दृष्टि में बदलने वाली है। और ऐसा किस कारण से होने वाला है, यही जानकारी आज आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। साथ ही बताने वाला हूँ 11 फरवरी से लेकर के 16 मार्च का जो टाइम पीरियड रहेगा, ये शनि महाराज की अस्त अवस्था के कारण से आपके लिए, आपके जीवन के तीन क्षेत्रों के लिए बहुत ज़्यादा शुभ रहेगा। तो जान लीजिएगा, जीवन के उन तीन क्षेत्रों पर जिन पर आपको सबसे ज़्यादा चिंता थी, टेंशन थी, एंजाइटी थी, वो अब कम होने वाली है, क्योंकि उसके कारण है शनि महाराज। तो चलिए वीडियो को लंबा नहीं करते, डायरेक्ट आपको इन्फॉर्मेशन बताते हैं कि ऐसा क्या होने वाला है 11 फरवरी से 16 मार्च के मध्य। नमस्कार, मेरा नाम है astro shivam pandit, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल shree vidya astro में। मित्रों, होने क्या वाला है, ये बड़ी घटना क्या है कि शनि महाराज, आप सब जानते हैं कि जितने भी singh rashi के जातक हैं, इनके लिए शत्रु राशि के मालिक होते हैं, यानी कि आपके लिए मार के इसका कार्य करते हैं शनि महाराज। पर ऐसा हकीकत में सबके लिए नहीं है। कई singh rashi वाले जातक हमने ऐसे देखे हैं जिनकी कुंडली के अंदर शनि की स्थिति बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और वो शनि की किसी भी अवस्था में लाभ प्राप्त करते हैं। बट ये जो वीडियो है ये singh rashi के सभी जातकों के लिए है और मेन मेन आपके जीवन के तीन सेक्टर, इन तीन सेक्टर से निकलने वाले हैं कई सारे सेक्टर जहां पर आप परेशानी को अनुभव जरूर कर रहे होंगे पिछले कुछ समय से, क्योंकि कहा जाता है कि शनि जिस भाव पर देख लेता है उस भाव के से संबंधित फलों में कष्ट प्रदान करता है और शनि जिस भाव पर बैठते हैं उस भाव में वृद्धि करवाते हैं। तो शनि महाराज आपके सप्तम भाव पर है, खैर वह अलग चीज़ हुई, परंतु शनि की दृष्टि आपके जीवन के किन तीन क्षेत्रों को प्रभावित कर रही थी, तो आइए इस बारे में जानते हैं। सबसे पहले शनि महाराज प्रभावित कर रहे थे 2023 में भी और अभी भी 2024 में जो प्रभावित करेंगे आपके भाग्य को। भाग्य भाव, जहां से कोई भी कार्य की शुरुआत, किसी भी कार्य में मिलने वाले लाभ और किसी भी कार्य में प्रोग्रेस होगी कि नहीं होगी, या किसी को काम को शुरू करके उसमें हमें नुकसान के तो चांस नहीं है, जैसे कि शेयर मार्केट, स्टॉक मार्केट, तरह तरह के ये सब चीज़ें देखी जाती हैं भाग्य से। भाग्य लक कितना साथ दे रहा है, तो भाग्य को प्रभावित कर रहे थे शनि महाराज। दूसरी तरफ शनि प्रभावित कर रहे थे आपकी स्वयं की राशि को, जिसके कारण से जीवन में आकस्मिक कष्ट बढ़ रहे थे, आकस्मिक परेशानियां आ रही थी और व्यक्ति अपने आप को दबाव के अंदर महसूस कर रहा था, जैसे नौकर को दबाया जाता है ना, इस प्रकार से आप जीवन के अंदर दबे हुए महसूस कर रहे थे, तो ये भी शनि का प्रभाव था। तीसरी तरफ अगर देखें तो शनि का प्रभाव था आपके चतुर्थ भाव पर, जिसको बोला जाता है सुख का भाव, कुटुंब का भाव, आपके परिवार के सुख का भाव, प्रॉपर्टी का भाव। तो ये चौथे घर पर शनि का प्रभाव होने से घर परिवार की स्थिति कई हद तक जो है परेशानीजनक रही होगी इस प्रकार के। हालांकि ये तो बहुत ही कम सिम्टम मैंने आपको बताया, अब मैं आपको बृहद जानकारी बताने वाला हूँ कि होने क्या वाला है। तो शनि क्या है, सूर्य के कारण से कोई भी ग्रह जो सूर्य से निकट हो जाता है, अति निकट, उसकी दूरी समाप्त हो जाती है, तो लगभग ये सूर्य है ये शनि है, इनके डिस्टेंस जितना कम होता रहेगा तो एक डिस्टेंस ऐसा रहेगा कि जिसमें कोई भी ग्रह, शनि हो या कोई भी ग्रह हो, अपनी पावर को देना बंद कर देता है, या कह सकते हैं इसको हम कि शनि यहाँ अंधे हो गए। जो अगर आप भी सूर्य महाराज को ज़्यादा समय तक देखते हैं या हम भी देखते हैं कोई भी व्यक्ति, तो वो क्या हो सकता है, अंधा हो सकता है, क्योंकि सूर्य की जो रश्मियाँ होती हैं, सूर्य का जो तेज होता है वो बहुत ज़्यादा होता है और ये बताने की आवश्यकता नहीं होती। ऐसा ही होने जा रहा है ग्यारह फरवरी को। ग्यारह फरवरी को सूर्य और शनि के मध्य पंद्रह अंशों से कम का गैप रह जाएगा, और ये जब भी सूर्य और शनि के मध्य पंद्रह अंशों से कम का गैप हो जाता है, यानी शनि सूर्य के अति निकट आ जाए तो शनि अंधे हो जाते हैं, शनि कंबस्ट हो जाते हैं, शनि को दिखना बंद हो जाता है। और जब शनि को दिखना बंद हो गया तो इसका मतलब जिन तीन क्षेत्रों को शनि अपनी दृष्टि से देख रहे थे, जिन तीन भाव पर शनि की पूरी दृष्टि और शनि ने इन तीन भावों को देख करके परेशानी खड़ी कर रखी थी आपके भाग्य में, आपके राशि पर, यानी आपके लगन पर, जिसको स्वास्थ्य संबंधित भी समस्या थी तो वह भी शनि का कारण था, आपकी प्रॉपर्टी को, आपके सुख को, परिवार में कलह का वातावरण और मिलने वाली सब सुख सुविधाओं में कमी, यानी कि कुछ भी चीज़ें लेने गए, कोई सामान लेने गए, वो सामान खराब हो गया, किसी चीज़ को हमने पैसे डाल करके उसको प्राप्त किया या नौकरी के लिए हमने कुछ प्रयत्न किया तो वह प्रयत्न हमारा निष्फल हो गया। तो ये तरह तरह की जो समस्याएं थी इन सब का मूल कारण बन रही थी शनि की दृष्टियां। पर जब शनि की आंखों पर पट्टी आने वाली है, अब शनि को दिख नहीं पाएगा कि किस भाव के लिए क्या फल करे, तो उस स्थिति में क्या होगा कि इन तीन भाव में जब सबसे ज़्यादा परेशानी शनि महाराज ने कर रखी थी, वो परेशानी अचानक से कम हो जाएगी, आपको थोड़ा रास्ता मिलना शुरू हो जाएगा, आप इन तीन सेक्टर से थोड़ा उठना शुरू कर दोगे तो बृहत रूप से जानते हैं कौन कौन सी और चीज़ें हैं जो इन तीन भावों से जुड़ी हुई हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले शनि महाराज की जो दृष्टि जाती है आपके भाग्य भाव पर जाती है, नवम भाव, जिसके मुख्य कारक होते हैं सूर्य महाराज और गुरु महाराज। अगर नवम भाव के कारक सूर्य और गुरु होते हैं तो सूर्य कारक होने के कारण से शनि इस भाव को सबसे ज़्यादा परेशान करते हैं। जब भी ऐसे में शनि का प्रभाव यहाँ पर होता है तो निश्चित तौर पर देखा गया है कि आपके आपके पिता के साथ में कुछ ना कुछ मतभेद पैदा हो जाए, या पिता के स्वास्थ्य में किसी प्रकार की गिरावट हो जाए, या पिता से मिलने वाली धन संपत्ति या सपोर्ट अचानक से ख़त्म हो जाए, तो ये समझना चाहिए कि यहाँ पर शनि महाराज का कुप्रभाव है।
और अब यहाँ पर इन्हीं चीज़ों को जब शनि नहीं देख पाएंगे तो अब कुछ समय है जब आपको पिता से धर्म अर्म आय की प्राप्ति होगी, आपको पिता का सपोर्ट मिलेगा, पिता का सहयोग मिलेगा, आत्मविश्वास थोड़ा सा बढ़ेगा, क्योंकि सूर्य के कारक भाव पर शनि की दृष्टि होने से आप कहीं ना कहीं डीमोटिवेट हो चुके होंगे। तो डीमोटिवेट अब आपको नहीं होना है, क्योंकि अब आपका जो मोटिवेशन है आपके जीवन के अंदर कुछ बदलाव देखे जा सकते हैं और ये 11 फरवरी से 16 मार्च के मध्य हो सकता है। इस प्रकार से यहाँ पर नवम भाव यानी कि जो लोग लंबी लंबी यात्राएं करके, लंबी लंबी परेशानी को झेल करके और यात्राओं में नुकसान उठा चुके हैं, यानी यात्रा से मतलब क्या होता है कि आपने किसी चीज़ के लिए प्रयत्न किया, आप घर से बाहर निकले, या यात्राओं का मतलब ये भी कह सकते हैं किसी चीज़ में आपने बहुत लंबा समय दिया और उसका आपको रिजल्ट नहीं मिला, तो उसमें रिजल्ट मिलने की संभावनाएं अब आपकी बन जाती हैं। इसी के अलावा देखा जा सकता है कि यदि आपको पैरों में कुछ समस्या रही हो, दर्द की पीड़ा शरीर में कहीं पर भी रही और मुख्य रूप से जंघा या पिंडली या पैरों में कोई मेन दिक्कत आपकी पिछले कुछ समय में आई हो, तो निश्चित तौर पर समझना चाहिए कि शनि यहाँ पर तीसरी दृष्टि से आपको खूब प्रभावित कर रहे थे। ये दिक्कतें आपकी कम होगी। साथ में देखा जा सकता है कि आप जो भी लोग धर्म कर्म पूजा पाठ मंत्र जप तप आदि का फल भी जिन्हें नहीं मिल रहा था, कई बारी singh rashi के लोग पूजा पाठ बहुत करते हैं परंतु पूजा पाठ करने के बाद भी उनको पूजा का फल नहीं मिलता, ऐसा वे लोग समझते हैं। जिस कारण से आप, क्योंकि singh rashi के जो लोग होते हैं मेहनती बहुत होते हैं, पराक्रम इनके अंदर बहुत ज़्यादा भरा हुआ होता है और जब एक काम के पीछे लग जाते हैं तो उस काम के पीछे बस लग ही जाते हैं कि इसको पूरा करके ही छोड़ेंगे, परंतु जब वह काम पूरा नहीं होता तब इनके मन में निराशा उत्पन्न होती है कि मेरा ये काम नहीं हुआ, मैंने इसमें इतना समय दिया था, तो पीछे हटने की आवश्यकता नहीं है। क्योंकि कभी-कभी हम डीमोटिवेट जो हमारे शनि महाराज ही हमें कर देते हैं, क्योंकि ये हमारे जीवन के अंदर संघर्ष बहुत बढ़ देते हैं, तो वे संघर्ष कई स्थिति में कम होते हुए नजर आ रहे हैं। इसी के अलावा देखा जा सकता है कि भाग्योदय में जो आपको प्रॉब्लम आ रही थी, करियर में लास्ट अटेम्प्ट में जा जा करके आपको प्रॉब्लम फेस कर रहे थे, उसमें कुछ अच्छा परिवर्तन आपका हो सकता है। जो भी लोग आयात निर्यात के कार्य करते हैं उन लोगों को लाभ होगा। जो लोग गुरु हैं, ज्योतिषी हैं या दार्शनिक हैं या पूजा पाठ से संबंधित काम करते हैं, उन लोगों के लिए भी लाभ के संयोग बन जाते हैं। दूसरी तरफ अगर देखें तो शनि की सातवीं दृष्टि जाती है आपकी राशि पर, आपकी राशि यानी प्रथम भाव पर, और प्रथम भाव के तो सबसे मेन कारक है श्री सूर्य नारायण महाराज। इसीलिए अगर किसी भी प्रकार का चरित्र हनन दोष मान सम्मान और जो चीज़ आप पार सोच रहे थे कि बहुत जल्दी ग्रोथ होगी, बहुत जल्दी सब लोग आपकी प्रशंसा करेंगे, और पता चला वो काम हो ही नहीं रहा था। प्रशंसा तो तब करते जब ग्रोथ होती, परंतु ग्रोथ के बजाय व्यक्ति के जीवन में संघर्ष और बढ़ा दिया शनि महाराज ने। तो आपको अब संघर्षों में कुछ कमी देखने के लिए मिल सकती है और ये ऐसा टाइम पीरियड होगा जिसमें आप अपने ऊपर वर्क करोगे ताकि आपकी प्रशंसा भी बढ़ेगी, आपकी ग्रोथ भी होगी, आपके रुके हुए काम। जी हाँ बिल्कुल, पहला भाव जब भी व्यक्ति सोचता है कि काम कोई शुरू करना है, काम शुरू करने से पहले ही वह काम किसी कारण से निष्फल हो जाता है या उसमें मन नहीं लग पाता या कुछ भी व्यवस्थाएं बन जाती हैं, तो अब वे काम शुरू होंगे, स्टार्टअप आप करेंगे और फल देंगे आपको शनि महाराज। क्योंकि शनि की अस्तावस्था है भैया, अभी वे आपकी राशि को नहीं देख पाएंगे, तो अभी आपके उठने के लिए उत्थान का टाइम है, मेहनत कर लीजिएगा। थोड़ा सा इंटरव्यू जिन लोगों के लिए नौकरी नहीं लगी है वो इंटरव्यू के लिए थोड़ा बाहर निकल के प्रयत्न कर लीजिएगा, उनके करियर में सक्सेस के चांसेस ज़्यादा बन जाते हैं। तो यहीं पर जिन लोगों को स्वास्थ्य संबंधित परेशानी को ज़्यादा थी पिछले समय से, उनके स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं कम होंगी। तो इसी तरफ अगर देखते हैं तो शनि की दशम दृष्टि जाती थी चौथे घर पर। चौथा घर हमने मुख्य रूप से बता दिया कि प्रॉपर्टी का होता है भैया, भवन भूमि वाहन का, माता के घर का होता है और सुख का भाव होता है। परंतु अगर विशेष रूप से जाने तो इस भाव के मुख्य कारक दो ग्रह हैं, चंद्र महाराज और बुध महाराज। तो बुध महाराज से तो चलो जैसी शनि की महाराज की अच्छी स्थिति रहे, परंतु चंद्र महाराज के बिल्कुल दुश्मन हैं। तो चंद्र कारक वाले भाव पर जब शनि महाराज दृष्टिपात करते हैं तो ऐसे में चाहे किसी विषय वस्तु का मुख्य नुकसान हुआ हो जिसका आपको रोष हो, तो ये शनि महाराज ने करवाया था। अगर कोई ऐसा नुकसान आपका हो गया है जिसमें आपको प्रॉफिट की संभावना थी, बट दूसरी साइड आपको जो उपलब्धि मिलनी थी उपलब्धि तो मिली नहीं, आया हुआ पैसा और वह हो गया, चला गया, तो शनि महाराज का नुकसान था। उस स्थिति परास्थिति से बाहर निकलने का समय आपके पास आ रहा है, इसलिए चिंता मत करिए, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। आपके मुख्य मुख्य तीन समस्या मैंने बताई थी, परंतु ऐसी मैं बहुत ज़्यादा समस्या आपको बताने जा रहा हूं। अगर आपको हृदय संबंधित, पेट से संबंधित या फिर इतने हिस्से में कहीं भी किसी भी प्रकार की समस्या हो रही थी तो वह समस्या अब दूर होगी। उसके अलावा ये देखा जा सकता है कि मित्र बंधु बांधवों से आपको लाभ की प्राप्ति हो सकती है। साथ में देखा जा सकता है कि जो प्रॉपर्टी में नुकसान हुआ था वो उस नुकसान की भरपाई के योग बनेंगे। प्रॉपर्टी में अच्छा समय है, अगर आप कुछ निवेश करते हैं या कुछ खरीदते हैं तो उसका आपको लाभ हो सकता है। छाती, हृदय या रोग आदि की संभावना जीवन में कम हो जाती है। और जिन दंपतियों के जीवन में सुख का अभाव हो गया था, पति पत्नी के बीच अनबन हो गई थी, माता और पुत्र के बीच में कलह उत्पन्न हो गया था, माता का स्वास्थ्य अचानक से बहुत ज़्यादा खराब हो गया था, तो चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। भौतिक उपलब्धियों की प्राप्ति के योग बनते हैं, माता का स्वास्थ्य अच्छा होता है और घर परिवार में सुख समृद्धि के प्रबल योगों का निर्माण हो जाता है शनि महाराज की कृपा से। बस इस अवस्था में शनि जब भी आपके अंधे हैं तो इस अवस्था में भले उनको ना दिखाई दे रहा हो, आप शनि महाराज की आराधना अवश्य कर लीजिएगा।
हनुमत बड़बानल स्तोत्र का पाठ कर लीजिएगा, पंचमुखी हनुमत कवच का पाठ कर लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत सर्वश्रेष्ठ उपाय रहेगा। साथ में आप भैरव बाबा की आराधना कर सकते हैं। शनिवार को भैरव जी के सम्मुख चौमुखी दीपक जला सकते हैं, चाहे शनि कितनी भी समस्या कर रहा हो, कितनी भी प्रॉब्लम कर रहा हो, जीवन में कितनी भी परेशानी आ गई हो, सिंह राशि वाले आपका मुख्य निर्देशक है, आप कभी भी झुकते नहीं हो। यह आपकी बहुत बड़ी शक्ति है, बहुत बड़ी क्षमता है आपकी, और इसको आपको समझना है तो परेशानी से बाहर भी आपकी क्षमता ही निकालेगी। परंतु डीमोटिवेट बिल्कुल मत होइए, टाइम बहुत अच्छा आने वाला है, आप उसका लुत्फ़ उठाइए और आगे बढ़ने का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास कीजिए। आशा करता हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल न भूलें और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर दें। आगे भी निरंतर आपको जब भी कोई अच्छा ग्रह गोचर होगा उस पर वीडियो मिल जाएगी। ओम shree vidya.